आज ना डिनर में मैं बना रही हूँ एक बहुत स्पेशल रेसिपी, क्योंकि सर्दियों के दिन है और सर्दियों के दिन में ना कुछ ना कुछ गर्मा गर्म चटपटा खाने का मन करता ही रहता है। तो आज सोचा हम चपाती नहीं बनाते हैं, कुछ स्पेशल बनाते हैं। तो यहाँ मैंने लिए कच्चे आलू और आलू को अच्छे से धो लिया। रेसिपी भी ऐसी बना रही हूँ जो बहुत कम समय में बन जाएगी और जिसे खाकर मज़ा आ जाएगा। आलू को छीलने के बाद आपको इन्हें ग्रेट करना है। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, आलू को एक बर्तन में डाल देते हैं और इसमें डाल देते हैं पानी, ताकि से आलू जो है वो काले ना पड़ें, क्योंकि आलू को अगर आप ऐसे ही रखेंगे तो ये बहुत ही जल्दी काले पड़ जाते हैं। अब यहाँ मीडियम साइज़ वाले ग्रेटर से मैं इन आलू के लच्छे बना रही हूँ। तो आलू के जो लच्छे हैं ना, वो भी मैं पानी में ही बना रही हूँ ताकि से आलू के लच्छे बिल्कुल भी काले ना पड़ें। अब देखिए, सारे आलू के लच्छे बनाने के बाद देखिए पानी कितना ज़्यादा क्लाउडी हो गया है। तो बस अब आपको इस पानी से ये आलू के लच्छे निकाल लेने हैं और फिर आलू के ये जो लच्छे हैं ना, इन्हें दो से तीन बार और अच्छे से साफ़ पानी में धो लेना है। आलू को धोने के बाद ये जो पानी निकलेगा ना, इसे आप फेंकिएगा मत। आलू धोने के बाद ये जो पानी है ना, इसे आप पेड़ों में डाल दीजिएगा, क्योंकि पेड़ों के लिए ये पानी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर मैंने कई बार ये आलू के लच्छे धो लिए हैं अच्छे से। अब यहाँ मैं देखिए इस तरह एकदम टाइट इन्हें निचोड़ रही हूँ। आप चाहें तो किसी कॉटन के कपड़े में डालकर भी इन्हें निचोड़ सकते हैं। ऐसे निचोड़िएगा कि पानी ज़्यादा ना रहे आलू के लच्छे के अंदर। तो बस इन्हें निचोड़ कर इस तरीके से अलग बर्तन में रख लेंगे। ये रेसिपी मात्र 10 मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाती है और खाने में इतनी मज़ेदार कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने सारे आलू के लच्छे निचोड़ कर अलग रख लिए हैं। अब जैसा कि मैंने बताया, ये पानी हमें फेंकना नहीं है, इसे हम डाल देंगे अपने पेड़ों में। अब यहाँ मैंने एक गाजर और एक चुकंदर ली है, जिसे अच्छे से पहले से ही धो लिया है। इन्हें हम छील लेंगे। सर्दियों के दिनों में बहुत ही अच्छी गाजर चुकंदर मार्केट में मिल रही है। मेरे घर में तो भाई सभी को गाजर चुकंदर खाना बहुत पसंद है और ये हेल्दी भी होती हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि जो रेसिपी बना रही हूँ तो उनमें मैं गाजर चुकंदर का भी इस्तेमाल करूँ। तो यहाँ पर गाजर और चुकंदर दोनों को ही हमने छील लिया है और अब ये जो छिलके हैं पहले इन्हें हटा देते हैं। अब इसके बाद आपको इन्हें ग्रेट करना है। तो जो ग्रेटर लेना वो थोड़ा सा मोटा वाला लीजिएगा ताकि से इनके मोटे-मोटे से लच्छे बन सकें।
अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आप मुझे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चुकंदर के जो लच्छे हैं ना, उन्हें अलग रख देते हैं। और अब यहाँ पर आपको बनाने हैं गाजर के लच्छे। तो गाजर के लच्छे भी ऐसे या मोटे-मोटे बनाएंगे। तो गाजर के लच्छे जब मैं बना रही हूँ ना, तो मुझे गाजर के हलवे की याद आ रही है। इसी तरीके से घिस कर हम गाजर का हलवा बनाते हैं ना, लेकिन अगर आपको बिना गाजर घिसे गाजर के हलवे की रेसिपी चाहिए ना, तो कमेंट करके बताइएगा, वो भी मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। तो यहाँ पर देखिए, अब हमने जो आलू के लच्छे निचोड़ के रखे थे ना, उन पर काम कर लेते हैं। अब इसमें मैंने डाल दिया है आधा कप कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर ना हो तो अरारोट डाला जा सकता है। अच्छे क्रिस्प के लिए एक चम्मच डाला है चावल का आटा, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब आप इसमें डालेंगे यहाँ पर हरी मिर्च, तो दो हरी मिर्च बारीक कट करके डालें। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें। अब आप सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर दें। अब आप ये जो आलू है ना, इनको हाथों से अच्छे से दबाते हुए सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। इससे क्या होगा, आलू के लच्छे बंधने लगेंगे। और अब यहाँ पर ये तैयार हो गया है, तो हम क्या करेंगे, इसे हाथों में लेकर और ऐसे इसे शेप देकर देखेंगे। ये देखिए, इसकी शेप ऐसे बन रही है, तो मतलब ये तैयार है। अगर ये ऐसे नहीं जुड़ रहे हैं तो आप इसमें एक चम्मच पानी डालें, इससे ज़्यादा पानी ना डालें, फिर ये अच्छे से ऐसे जुड़ने लगेंगे। अब हमने गैस पर एक पैन रखा है और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऑयल की जगह घी का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। अब देखिए, इस तरीके से इसकी शेप बनाकर आपको इसके अंदर इसे रखना है। गैस का फ्लेम लो रखना है। तो यहाँ पर एकदम गोल शेप मत बनाइएगा, थोड़े से लच्छे इधर उधर निकले रहेंगे तो फिर ये दिखने में भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर अब आप इन्हें लो फ्लेम पर लगभग डेढ़ दो मिनट के लिए सिकने दें। बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सा ऑयल इनके ऊपर डालते जाएं और इन्हें सेक लें। ये देखिए, नीचे से जब ये अच्छी क्रिस्पी सी हो जाए तो आप इन्हें पलट दें और पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लें। बस फ्लेम लो रखिएगा तो ये अच्छी क्रिस्पी तैयार होंगी टिक्कियाँ। अगर आप हाई फ्लेम रखेंगे तो अच्छे से लच्छे पकेंगे नहीं और अच्छा क्रिस्पी नहीं आएगा। अब इन्हें इस तरह थोड़ा दबा दबा कर हम सेक लेंगे। ये देखिए, दिखने में ही बहुत ही सुंदर लग रही हैं। अब इन्हें मैंने पलट दिया है। तो इस तरीके से आप घर पर ही बिना किसी झंझट के, बिना आलू उबाले, बिना किसी परेशानी के बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरी टिक्कियाँ बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो ये टिक्की तैयार हो गई है, इन्हें निकाल लेते हैं।
और अब हम इसी तरीके से बाकी की सारी टिक्कियाँ तैयार करेंगे। जब तक दूसरा बैच फ्राई हो रहा है ना, इनको हम सर्व कर लेते हैं। ये कच्चे आलू की टिक्की एकदम क्रिस्पी बनी है। मेरा जो बेटा है ना, हर दो मिनट बाद मुझे आवाज़ लगा रहा है कि मम्मी टिक्की तैयार हुई या नहीं। तो सबसे पहले तो मैं उसे ही ये देने वाली हूँ। तो यहाँ पर दो टिक्की मैंने ले ली हैं और इन्हें इस तरीके से क्रश करेंगे, एकदम क्रिस्पी हैं और इनके टुकड़े करके ऐसे हम इन्हें प्लेट में रखेंगे। और ये देखिए, आपको फिर से एक और टिक्की तोड़ कर दिखा रही हूँ, एकदम क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार। और अब आपको इसके ऊपर डालना है दही। तो यहाँ पर मैंने एकदम फ्रेश दही लिया था और उसे बिलो लिया और इसमें एक चम्मच चीनी डालकर अच्छे से मिक्स कर ली है। तो दही में पानी बिल्कुल मत डालिएगा, बस ऐसे ही इसे बिलोकर तैयार कीजिएगा। और टिक्कियों के ऊपर मैंने दही डाल दिया है। अब यहाँ पर इसके ऊपर जा रही है ये खट्टी मीठी चटनी। ये आमचूर से बनाई हुई खट्टी मीठी चटनी है जो मुश्किल से पाँच मिनट में तैयार हो जाती है और टेस्ट इसका लाजवाब होता है। अब यहाँ पर इसके ऊपर धनिया पुदीने की हरी चटनी डाल दी है। अब ये जा रहा है थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा डालेंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा ही डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। अब अगर आप प्याज खाना पसंद करते हैं तो इसके ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज डाल सकते हैं। बेटे ने प्याज खाने से मना कर दिया था, बोल रहा था नहीं मम्मी प्याज मत डालिएगा, तो मैंने प्याज नहीं डाला है। बस मैंने यहाँ पर गाजर के लच्छे और चुकंदर के लच्छे डाल दिए हैं, जो कि इस चाट में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अब ऊपर से थोड़ा दही या चटनी और डालना चाहें तो डाल सकते हैं। तो आप भी इन सर्दियों में झटपट से ये मज़ेदार सी आलू टिक्की चाट बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ बैठकर इसे गर्मा-गर्म एंजॉय कीजिए।